आज की वीडियो में अंडे खाने की शौकीन अफराद के लिए एक खुशखबरी है। मेरा नाम Dr. Sohail Ahmad है। दोस्तों, American journal of medicine में एक आर्टिकल छपा है जो कि दरअसल एक सिस्टमिक रिव्यू है। इस आर्टिकल के सात ऑथर्स हैं, यानी कि सात लिखारी हैं। इन रिसर्चर्स ने बहुत सी पहले होने वाली स्टडीज़ जो कि 1966 से जारी थीं, उन्हें देखना शुरू किया और 1966 से लेके जनवरी 2020 तक की तमाम ऑब्जर्वेशनल स्टडीज़ का ख़ुलासा इस आर्टिकल में बयान किया गया है। इन स्टडीज़ का मकसद ये जानना था कि क्या अंडे खाने से दिल की बीमारियों में इजाफ़ा होता है। तो तकरीबन चौवन साल का अरसा है जिसमें इस हवाले से बहुत सी रिसर्च की गई और इनमें से बहुत सी स्टडीज़ का रिव्यू इस ताज़ा तरीन आर्टिकल में किया गया है जो कि यकम जनवरी 2021 को American journal of medicine में शाया हुआ है। इस हवाले से अगर हम माजी पर नज़र दौड़ाएँ तो इस बात पर बहुत बहस होती रही है कि अंडे खाने से दिल की बीमारियों में इजाफ़ा होता है या अंडे खाने से एक सेहतमंद शख्स दिल का मरीज़ बन सकता है। तो जनाब, इसके लिए तेईस मुख्तलिफ़ स्टडीज़ को देखा गया जो कि 1966 से 2020 तक हुई थी। इन स्टडीज़ में चौदह लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ उनतालीस लोगों पर तहकीक हुई थी और इन चौदह लाख से कुछ ज़ायद लोगों में उन लोगों को भी देखा गया जिन्हें दिल का आर्जा लाहक हुआ। उनकी तादाद एक लाख सत्तावन हज़ार तीन सौ चौबीस थी और इसके अलावा एक लाख तेईस हज़ार छः सौ साठ रूटीन के केसेस भी थे जिन्हें ऑब्ज़र्व किया गया। और फिर हैरान कुन बात यह सामने आई कि वो लोग जो अंडा बिल्कुल नहीं खाते या वो लोग जो एक अंडा रोज़ाना खाते थे, उनके मुकाबले में वो लोग जो एक से ज़ायद अंडे रोज़ाना खाते थे, उनमें किसी किस्म का दिल का आर्जा नहीं देखा गया। यानी दिल की बीमारी का कोई ताल्लुक एक से ज़ायद अंडे खाने से नहीं देखा गया, बल्कि एक या एक से ज़ायद अंडे रोज़ाना खाने वालों में Coronary artery disease का रिस्क भी कम हो गया। अंडों में बहुत से minerals, folate, B vitamins, vitamin A, D, E और के पाए जाते हैं। इसके अलावा अंडों में कुछ बायो एक्टिव कंपाउंड्स भी जैसे कि ल्यूटिन और जी ज़ैंथीन भी पाए जाते हैं और बिलाशुबा हाई क्वालिटी प्रोटीन तो अंडे में है ही।
अब ये तमाम न्यूट्रिएंट्स और बायो एक्टिव कंपाउंड्स दिल की बीमारी से बचाव का बायस बनते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अंडे में कोलेस्ट्रॉल की भी अच्छी खासी मिकदार पाई जाती है, जैसे कि एक बड़े अंडे में तकरीबन एक सौ छियासी मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। लेकिन इसके बावजूद अंडे में पाए जाने वाले कोलेस्ट्रॉल से जिस्म का टोटल कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का कोई इम्कान नहीं होता। बल्कि अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की डाइटरी गाइडलाइंस में ये रेकमेंड किया गया है कि हेल्दी ईटिंग पैटर्न्स को बरकरार रखने के लिए अंडे भी खाने चाहिए और 300 मिलीग्राम से ज़्यादा डाइटरी कोलेस्ट्रॉल नहीं लेना चाहिए। इस तहकीक के लिए जो रिसर्च लिटरेचर लिया गया वो मशहूर और इंतहाई ऑथेंटिक रिसर्च सोर्सेज जैसे कि पबमेड, स्कोपस और कॉकरेन डेटाबेस से लिया गया है। इन तमाम स्टडीज़ में China, America, New Zealand, Japan, Finland, Australia, Spain, Lithuania, France, Sweden, Korea, England, Mediterranean countries, Middle East, Africa और साउथ अमेरिका के लोगों को तहकीकात का हिस्सा बनाया गया था। तो जनाब, निस्फ सदी पर मुहीत इन तमाम स्टडीज़ से यही बात साबित होती है कि वो लोग जो अंडा नहीं खाते या एक अंडा रोज़ाना खाते हैं, इनमें और उन लोगों में जो एक से ज़ायद andey rozana खाते हैं, उनमें किसी किस्म के बुरे असरात नहीं देखे गए, ना ही उनमें दिल के अमराज बढ़े, बल्कि एक से ज़ायद अंडे खाने वाले अफराद में Coronary artery disease का रिस्क भी कम हो गया। अब अंडे में पाए जाने वाले कोलेस्ट्रॉल के बावजूद अंडे किस तरह Coronary artery disease का रिस्क कम करते हैं? दरअसल अंडों में पाए जाने वाले बायो एक्टिव कंपाउंड्स और फिर अंडों की वजह से कैरोटीनॉइड की एब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो जाना और अंडे में पाया जाने वाला एच डी एल, ये सब मिलकर शरियानों में Atherosclerosis के अमल को कम करते हैं। तो दोस्तों, इस स्टडी का रेफरेंस या लिंक आपके सामने स्क्रीन पर है और इसके अलावा इस लिंक को मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ। आप ये वीडियो अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और अगर आपके कुछ सवालात हों तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा कि आपके तमाम सवालात के जवाबात दे सकूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।